Hello everyone, welcome to Khushi good life channel. ये जूते वाली वीडियो मैंने कल बनाई थी और ये वीडियो मैं डाल चुकी हूँ, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप वहाँ जाके चेक करिए। ये वेस्ट पड़े थे तो मैंने इनमें प्लांट लगा दिए हैं और मेरे नर्सरी वाले कुछ प्लांट रह रहे हैं तो मैं वो रिपोर्ट कर रही हूँ define bakhiya. तो चलिए देखते हैं उस वीडियो में। define bakhiya का प्लांट है, ये मैं नर्सरी से लेके आई थी और मैंने इसको रिपोर्ट नहीं किया है, पोट में नहीं लगाया है, तो मैं अभी पोट में लगा रही हूँ इसको। और मेरे पास ना इसके लिए बड़ा ही पोट है, छोटा नहीं है। और देख सकते हैं आप, ये छोटा प्लांट है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, तो इसके लिए पोट भी हमें छोटा ही चाहिए, ज़्यादा दस इंच का लगा लीजिए आप, इतना तो पोट चाहिए हमें। और मेरे पास है ये बारह इंच का पोट। तो अगर पोट बड़ा होता है और प्लांट छोटा है तो हमें मिट्टी ना उसकी कम कर देनी चाहिए, मिट्टी ज़्यादा नहीं भरनी चाहिए, क्योंकि प्लांट के हिसाब से ही हमें उसको पोट देना चाहिए। है मेरे पास छोटा कोई है नहीं, इसलिए मैं नहीं लगा पा रही हूँ। और ये है मैंने इसमें पोट में सूखी पत्तियाँ वगैरह भर दी है। सूखी पत्तियाँ भरनी इसलिए कि ये ना नीचे नीचे ना खाद बनती रहती है और हमारे पौधों को भी मिलती रहेगी ये खाद और हमारी वेस्ट भी नहीं जाएगी। ये जो सूखी पत्तियाँ हम निकालते हैं गार्डन में, जो गार्डन से निकलती है वो मैं इकट्ठा कर लेती हूँ और इस तरह से यूज़ कर लेती हूँ उनको। और पत्तियाँ भरने के बाद मैं थोड़ी सी इसमें ना मिट्टी डाल दूँगी ऊपर, ताकि नीचे नीचे हमारा ये प्रोसेस भी इसका चलता रहे, खाद इसकी बनती रहे। जब मैं कभी इसको फिर रिपोर्ट करूँगी तो तब तक ये खाद बन चुकी होगी और मुझे पता भी नहीं लगता। मैं हर पोट में ही यही प्रोसेस करती हूँ कि सूखी पत्तियाँ इसमें डाल देती हूँ, पोट्स में ठेकरी भी डाल देती हूँ और सूखी पत्तियाँ भी डाल देती हूँ। और ये है प्लांट मैंने पॉली बैग से बाहर निकाल लिया है और इसकी मिट्टी बहुत ही हार्ड थी, बहुत चिकनी मिट्टी है, लेकिन सारी मैंने नहीं निकाली है, थोड़ी मैंने रख ली है ताकि ये प्लांट ना डिस्टर्ब ना हो, ख़राब ना हो, इसलिए थोड़ी बहुत मैंने रख ली है। और ऊपर से मैं जो अपनी गार्डन सॉइल वगैरह जो मिक्सचर मैंने बनाया है वो मैं डाल दूँगी और ज़्यादा पोट नहीं भरूँगी, इतनी ही मिट्टी रखूँगी ताकि पोट की रिक्वायरमेंट के हिसाब से ही, ज़्यादा मिट्टी भरने से पोट फिर इतना बड़ा हमारा पौधा नहीं है और इतनी हम मिट्टी नहीं डाल सकते इसमें, तो हमें उतनी ही मिट्टी इसमें डाल डाल दी है मैंने। और इसी हिसाब से ही लगाना चाहिए हमें, छोटा पोट देना चाहिए छोटे पौधे को। और मैंने इसमें पानी भी डाल दिया है, लग भी चुके हैं और सारे मेरे पौधे लग चुके हैं जो मैं नर्सरी से लाई थी। और ये जूते वाले पौधे भी मैंने लगा दिए हैं, आप इनको देखिए वीडियो।